यह मेवाती वह मेवाडी मिल गए दोनों सैनानी हिंदू मुस्लिम भाव छोड मिल बैठे दो हिंदूस्तानी आज जब मेवात अशान्त है तो दिल में यह बात कौन दिती है जब सालों पहले देश की आजादी के लिए मेवाती और मेवाडी दौनों मिल कर लड़े थे बहारी हमलावर ताक्तों के खिलाफ देश की एकता अखंडता के लिए एक साथ तलवार लहराई थी अध्याय के इस एपिसोड में मैं योगे शर्मा आज सुनाता हूं एक ऐसे वीर योद्धा की गाथा जिसने देश की एकता अखंडता गंगा जमनी तैजीब के लिए अपने प्राणों का महत्वनी समझा यह मान सक्षियत थे मेवात के राजा हसन खान मेवाती आज सुनाते हैं उनी की महान गाथा जिनके जीवन ने मेवाती नहीं पूरे हिंदुस्तान में सदवाव का संदेश दिया था गाता मेवाड के महाना सांगा और हसन खान मेवाती की मेवात देश के तीन राज्यों के बीच प्रमुकतौर पर फैला हुआ है यह राज्य हैं राजस्तान हर्याना पच्छिम उत्रप्रदेश साती बहरी दिल्ली का एक बड़ा हिस्सा बड़ी संख्या में मेव यहां बसत कौन थे मेव राजस्तान राज्जी के अलवार भरतपूर हर्याना राज्जी के गुरुगुनाम फरीदावाद नू और पश्चिमी यूपी के मत्रा जिले के मेव वहूल इलाकों को बनकर बनता है मेवाद मेवर की उत्पत्ती को लेकर विद्वान और इतियासकार में अलग संदू और यमुना के बीच में बसने वाली जातियों के बीच विवाजन किया था कुछ विद्वान मेव के उत्पत्ती हूनों से बताते हैं मत्रा की शक्षत्रप वाले सिक्कों में शत्रप मेवक नाम भी मिलता है मघदूम साहिब लिखते हैं कि मेवक राजा ने मतश्य कि देश को मेवास्त नाम दिया होगा जो आगे चलकर मेवात कहलाया कुछ विद्वान यह भी लिखते हैं कि मेव बैदिकार्य लोगों की संतान है यह सूर्य को पूझ्ज मानते रहे हैं मेव यह शब्द से मेव की उत्पत्ती हुई है अैसा यह कहते हैं मेव 12 पाल और लगबग 40 गोत्रों में विवक्त है मीना वर्ग में भी 12 पाल और इतने ही कोत्र बताय जाते हैं कई गोत्र मेव और मीना वर्ग में आज भी एक जैसे ही है पितिहास में मेव जाती का निवास मेवाड भी कहा गया है आज भी ये भाग मेवल कहलाता है मेरवाडा में अब तक भी मेव आबादी बसती है ये कब यहां से हटे ये किसी को पता नहीं बरहाल मेव प्राचीन हिंदुस्तानी कौम थी मजब के लिहास से मेव मुसल्मान थे लेकिन अमल के लिहास से सर्फ हिंदुस्तानी एक जमाने में मेव मुसल्मान होली दिपावली मावस दशेरा जनमास्त्मी जैसे हिंदू त्योहारों को भी मानते थे मेवाड के मेव शैशकों ने हिंदू कहा जाता है कि नगीना के अस्तल में हिताराम जी और हनमान जी के मंदीर की जमीन मेव शासकों द्वारा दी गई कारणतर में कई कारण रहे जिससे धार्मिक कट्रता पनपी और आचाई गंगा जमुनी तैजीब नू की गटना ने सामपरदाई की सदवाव को जगजोर दिया है मेवात सामपरदाई को नुमात की आग में जल उठा है लेकिन मेवात पहले कभी ऐसा नहीं था हितियास में कभी नहीं यह तो राजा हसन खान मेवाती की धरती रही जो स्वातंत्रे वीर थे यह धरती रही गं मेवात का गौरवशाली इतियास जहां मेव मुस्लिम ही नहीं बस्ते हर कौम बस्ती है यह वही मेव हैं जो विवाजन की वक्त पाकिस्तान चले गए थे लेकिन नया मुस्लिम मुल्क इन्हें पसंद नहीं आया और लौट आए अपनी मात्र भूमी पर इतियास में कम ही लोग पेले अलवर और मेवात पर ठट्ठा के खान जादो का शाशन था फिरोज तुगलक के कालखंड में गड़ मलिकपूर चंपानेर राजपूर समेत कई इलाकों के बहुत से यदुवंशी और परमार राजाओं ने इसलाम धरम घ्रहन कर लिया था ठट्ठा के यदुवंशी बेटी के प्रेम पाश में बंद कर सांबर पाल ने धरम परिवर्तन किया और आगे चलकर राजा नाहर खान कैलाए नाहर खान या सांबर पाल की तीसरी पीडी में ही लोदी वंश के शाशन के दौरान अलावल खान का जनम हुआ अलावल खान के यहां हसन खान मेवाती जनमे कहा जाता है कि हसन खान मेवाती और इब्रहाइम लोदी आपस में मोसी के बेटे भाई होते थे सन 1570 श्वी में जब इब्राहिम लोदी दिल्ली के सुल्तान मने तब हसन खान को अलवर मेवात का इलाका दिया गया हसन खान ने अपने समय में अलवर मेवात को सम्रत बनाने में कोई कमी नहीं रेखी हसन खान पहले शाषक थे जिसने मेवात में इस्तिर शाषन दिया वैबलवान सहसी विद्या प्रेमी सभी धर्मों का आधर करने वाले कर्मठ शायर और देश्वक्त थे कि अब हसन खान के जीवन में वैगटना गटी है जिसने उसे अमर बना दिया 21 अपरेल 1526 में पानीपत के चर्चित युद्ध में दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इबराहिम लोदी मुगलों से हार गई इबराहिम लोदी की मौत के साथ ही दिल्ली सामराज जिससे लोदी वंश समाप्त हो गया कहा जाता है बाबर ने इब्रहाम लोदी के हत्या कर दी मुगलों की वीरता क्या आगे खान जादों की सैना भी टहर नहीं सकी राजा हसन खान मेवाती चुने हुए सरदारों के साथ जंगलों में बटकने पर मजबूर हो गए ग्यारा सालों तक बाबर से हसन खान लोहा लेते रहे मेवातियों ने मुगलों को चैन नहीं लेने दिया इसी दोरान एक ऐसी घड़ी आई जब स्वदेश की रक्षा के लिए मेवात और मेवाड करीब आ गए मेवाड के महराना और अदम में वीर राणा सांगा का निमंत्रण हसन खान मेवाति को मिला तब राणा सांगा बाबर के खिलाफ बिखरे हुए राजपूत राजाओं और सरदारों को एकत्रित करने में जुटे थे बाबर चतुर और चालाग था जब उसे राणा सांगा की और से हसन खान को दिये गए निमंत्रण का पता चला तो उसने दो दूट मुलातुरक अली और नजफ बेक को सुले के पैगाम के साथ हसन खान के पास भेजा बाबर के दूटों ने अपने हसन खान को पैगाम सुनाया बाबर ने प्रलोबन दिया कि वे हसन खान को मेवात का स्वतंत्र शाह बना देगा यदि वै एक बार बाबर को आकर ताजीम दे हसन खान के पानिपत युद्ध में बंदी बनाए गए एक पुत्र को भी रिहा कर दिया जाएगा बाबर ने पैगाम के साथ हसन खान के पास धेड़ शारी अशर्फियों के थाल दास दासियों और नीलम रत्न के मुठ से सुसजित बेश कीमती तलवार भी बत और नजराने भीजी बाबर को इस बात का अंदाजा था कि राणा सांगा की सेना अभी दूर है ऐसे में दिल्ली के पड़ोसी राज्य मेवात को दुश्मन बनाये रखना ठीक नहीं होगा ये राजनितिक नियमों के भी विरुद्ध होगा पड़ोसी की चत्रुता अच्छी नहीं होती इसलिए बाबर ने राणा सांगा की से युद्ध से पहले हसन खान को अपनी और मिलाने की रणनीति बनाई है मगर हसन खान वेवाती तो उस माटी का सपूत था जिसके कणकण में देश प्रेम की भावना बसी थी स्वदेश प्रेम की खातिर राजा हसन खान मेवाती ने बाबर की दोर से बेजा गया आकरशक प्रस्ताव ठुकरा दिया हसन खान के लिए राणा संगा जैसे वीर योद्धा की मित्रता ज्यादा महत्तपून थी ना कि धन वैवाव और सत्ता सुख इतना ही नहीं हसन खान मेवाती ने सवदेश प्रेम के इस यग्ण में अपने पुत्र तक इसका पश्चाताब भी बाबर को रहा तुजूग पुस्तक में बाबर ने इसका उल्लेख भी किया हसन खान मेवाती ने जात पात धरम और प्रलोबन से परेज आकर राणा सांगा को दिया वचन निभाया और तक्रीबन 12,000 मेवाती सेनिकों को लेकर बयाना कूश कर दिया जब सोलमी शताबदी की शुरुआत में बाबर एक आकरांता के रूप में हिंदुस्तान में आया था और उसने पानीपत के युद्ध में इबराहिम लोधी को परास्त कर दिल्ली पर फत्य पराप्त कर ली थी लेकिन उसके सामने एक बहुत बड़ा टास्क उसके बाद था राना सांगा चित्तोड में मेवाड में जो राना सांगा थे उनको जीते बगएर वो हिंदुस्तान पर शासन नहीं कर सकता था इसलिए उसने योजना बनाई कि राना सांगा से भी युद्ध किया जाए वो युद्ध खानवा के मैदान में हुआ था जब वो युद्ध उसकी जरूरत हुई बावर को कि ये अपनी जर्थ मिला ले मिल गए थे राना संहा का साथ चोड़ गए थे लेकिन हसन खा मेवाती को कощusने की अभा दिया रानाशाण वृस को कि मैं इस मात रुह हूं क पैदाइस हूं और तुम बाहर से आए हो इसलिए मैं अपने प्राणों की बाजी लगाकर इस अपनी मातर्भूमी की रक्षा करूँगा ये इसी मेवात इलाके का था और वो है आप देखिए बावर के साथ जाता तो बहुत से प्रलोभन बावर ने उसको दिये थे और वो शासक भी बना रहता लेकिन राना सांगा की तरफ गया और खानवा के मैदान में जाकर सहीद हो गया ऐसी धर्ती है मेवात की 16 मार्च 1527 का वो दिन जब पानीपत युद्ध के बाद खानवा के युद्ध की शुरुवात हो गयी आगरा से थोड़ी दूर पर खानवा का युद्ध घमासान इस्तती में पहुँच गया पहले तो राणा सांगा और हसन खान मेवाती की सैना के सामने मुगल सैना के पाउं उखड़ गए शेक जमाली मुला तुर्क अली के सुजाव के बाद बाबर अपनी सैना के साथ अजमेर की और भाग शूटा इसी समय हसन खान मेवाती ने राणा सांगा को सला दी थी कि मुगल सेना का पीछा कर्णे ने दबाव बना दिया जाए लेकिन राणा की सेना वापस चावनी में लौट आई तेईस दिनों के बाद बावर फिर से अपनी फौज को संगठित कर लड़ाई के मैदान में उतर गया राजा हसन खान मेवाती अपने सेनीकों के साथ वीरता से लड़े और खुद वीर गती को प्राप्त हो गया इसके साथी मेवात पर दोशु सालों से चला आरहा खान जादा शाहसन का अंत हो गया वोई खान जादा जो के चौदवी Poddives में मेवात के वली बने थे मुगलों से हार के बाद आगे सलकर मेवात मुगल समरजी का एक हिसा मन कर रह गया खानवा युद्ध की जीत के बाद भारत में मुगल सामरेज्ज का विधिवत उद्य हो गया कहा जाता है कि हसन खान को अंतिम युद्ध से पहले उनके गुरू सेयद जमाल एमद बहदूर पुरी ने बाबर से लड़ने से मना किया था बच्पन से हसन खान मेवाती सेयद साप की आग्या का पानल्म करते थे लेकिन बाबर से युद्ध के वक्त हसन खान ने वो मैदान छोड़ने से इनकार कर दिया जिसमें आगे चलकर वो वीर गती को प्राप्थ होए थे वीर गती प्राप्थ होना उन्होंने स्विकारा इतना ही नहीं हसन खान अलवर से विदा होते समय ये कहकर गए थे कि वह मेवात की स्वाधीनता लाएंगे या उनकी लाश वापस आईगी खानवा की युद्ध ने देश में मुगल सक्ता को इस्तापित कर दिया लेकिन राणा सांगा और हसन खान मेवाती का बलिदान इत्यास में अमर हो गया हिंदु मुस्लिम एक्ता के प्रखर व्यक्तित्व के तौर पर राजा हसन खान मेवाती का नाम स्वान अक्षरों में गीना जाता है मेवात में एक ऐसे संत भी हुए चिनोंने धर्म की खाई को पाटने का काम करके दिखाया और दिया गंगा जमनी तैजीव का संदेश मेवात के यह संत थे संत लाल्डास, अलवर के समीप धुली धूब में जन्मे महान संत लाल्डास प्रकर संत दादूदेयाल और महाकवी जाईसी के समकालीन थी भक्तमाल में भी नाबाधास ने इनका वर्णन किया है मेजर पाउलट ने अलवर गजेटियर में संत लालदास के बारे में पिस्तार से लिखा है गंगा जमनी तैजीव के प्रवर्तक लालदास ने अपने दोहों के जरीये लिखा है कहे लाल साई को प्यारो श्रमन सुनो एक शबद हमारो हिंदू तुर्क एक सो सूजे साहब सबगर एक ही सूजे लालदास के अन्युआई हिंदू और मुस्लिम दोनों है शेरपुर में इनकी समादी है जहां हर बरस मेले बढ़ते है दोली दूब में भी ऐसा ही होता है मेवात में रहने वाला मेम समुदाय इसलाम ध्रम का अन्युआई बले ही रहा हो लेकिन उसने कभी कट्टर ताक को स्विकार नहीं किया इसकी वज़े रही किया समुदाय बार्वी सदी के बाद उत्तर भारत में चले सूफी अंदोलन से प्रभावित होकर प्रेम और बराबरी के आजार पर इसलाम की तरफ जुका था अन्य था जब तक ये अपने आदिम पहाडी जिंजाती की तरह रहा तब तक अरावली परवत माला में रहने वाले मीना समुदाय के साथ इसकी नाकेव नजदी की रही वरन इन दोनों समुदायों की आपस में रिष्टेदारी भी रही दरिया खान और शशी बदनी की प्रेम विवा की बात आज तक मेवात में प्रसलित है लेकिन जब से वोटों पर आधारी चुनाव पद्धती चली है तब से ही आजादी मिलने के बाद के कुछ सालों को छोड़कर जाती और समपरदायों पर आधारी वोट विवाजन कर दुर्वी करण की प्रकरियाबी शुरू हो गई उसी का परिणाम है समपरदाय की सदभाव का बिगड़ना अध्याय के मौजदा एपिसोड का अर्थ यही है मेवात के अतीत में रही प्रेम मिठास गंगा जमनी तैजीब को फिर से इस्तापित करना वही पुराना मेवात हो जो धरम और कट्टरता से परे हसन खान मेवाती का मेवात हो जहाँ सामपरदाय कुनमाद और गोकशी की कोई जगना राजनेती हो लेकिन धरम के मुताबिक नहीं मेवात के अजीम शायर सनु मेवाती का एक मशूर दो है नू तो सारे कौम ही रहां एक ही साथ मेवगणी तादाद में नू बाजे मेवात अध्याय के अगली एपिसोड में फिर एक नई राजनेतिक गाथा के साथ आपके सामने हाजिर होंगे कहते हैं अलविदा नमस्कार जैहिंद